सो नमस्कार दोस्तों D C G S M tools में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। U M T U M T pro Q C fire version seven point three update आ चुका है, जो कि आपको यू एम टी और यू एम टी प्रो दोनों डोंगल्स में आप इसको जो है यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या खास है वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल पे दोस्तों आपको टूल्स, चाहे वो मोबाइल रिपेयरिंग हार्डवेयर रिलेटेड हो चाहे वो सॉफ्टवेयर रिलेटेड हो, आपको सभी अपडेट यहाँ पे मिलती रहेंगी। और यहाँ पे ये कोई वेरिजॉन कोई मॉडल इसमें ऐड करा गया है, जो कि शायद इंडिया में किसी काम का नहीं है, बाहर शायद इसका कोई मॉडल हो तभी इसमें ऐड हुआ है। ठीक है, Samsung है A eleven J plus J six plus. ठीक है, ये मॉडल जो है इसमें ऐड करे गए हैं Samsung का। कि जैसे कि आपको पता है कि जो अदर टूल्स हैं मीडियाटेक के सेट, उनमें जो है लगातार जोड़े जा रहे हैं। क्वालकॉम के यहाँ पे आपको यहाँ पे एडिट मिल चुके हैं। कितना कारगर है वो देखते हैं, सेट आने के बाद पता लगता है कि कितना काम करता है। इस पर टेस्टिंग वीडियो बनाएंगे हम ज़रूर। ठीक है, और आपके पास कोई आता है तो आप इसका जो है टेस्ट करके देख लेना कि ये वाकई जो है Samsung के ये मॉडल्स क्वालकॉम के अनलॉक कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, मेरे पास जैसे ही आता है मैं बनाता हूँ। और यहाँ पे देखेंगे हम कि एडिट Xiaomi Auth Server जो है यहाँ कुछ इन्होंने इसमें इम्प्रूवमेंट की हैं। तो यहाँ पे देखेंगे कि जो न्यू एक्सेस एक्सेस सर्वर, यहाँ पे इनके जो सर्वर में कुछ इम्प्रूवमेंट की गई हैं और जो रूल्स रहेंगे, जैसे कि जो क्रेडिट लगते थे या फिर जो भी रूल्स थे इनके पहले, वो जो है उसी तरीके से रहेंगे जैसे इनका पहले था। ठीक है, तो यही था इस अपडेट में। और बाकी देखेंगे सपोर्टेड फंक्शन में आप यहाँ पे ये इनके पिन पैटर्न वगैरह ये सब तमाम यहाँ पे चीज़ें लिखी हुई हैं। बूट लोड और अनलॉक ई डी एल मोड में कर सकते हैं। ठीक है, तो ये दोस्तों अपडेट थी यू एम टी प्रो में, छोटी सी अपडेट थी, कोई मुझे ऐसा कोई ख़ास इस इस अपडेट में जो है लगा नहीं। अब देखते हैं Samsung का कितना कारगर है ये क्वालकॉम का अपडेट। Samsung का तो बहुत बड़ा है। ठीक है, तो चेक करके देखते हैं। और अपडेट में ये था दोस्तों, अगर आपको यू एम टी प्रो या यू एम टी बाय करना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, अगर सेटअप चाहिए तो भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।